मज़हब एक ऐसी चीज़ है ना जो बहुत सेंसिटिव चीज़ होती है। उस चीज़ों को आप गलत वे में दिखाएंगे टीवी पर अगर के मूवी में आके, तो मुझे लगता है कि यकीनन आप नहीं बोल रहे, इसके पीछे कोई और है जो साजिश करके आपसे बुलवा रहा है। लॉकडाउन से निकलने के बाद इंसान एक दूसरे में हम्बल हो चुका था, बहुत जुड़ चुका था, बहुत अच्छे से मिलजुल गया था। सोशल मीडिया पे कमेंट आना बंद हो गए थे एक दूसरे के खिलाफ, बहुत अच्छा माहौल था। ऐसे में किसान आंदोलन चल रहा था, ऐसे में इनको दिखा कि अरे ये कैसे शांति प्रिय चल रहा है मामला, इसको थोड़ा सा और विस्फोटक बनाते हैं। और ऐसा करने के बाद इन्होंने एक मूवी लॉन्च की, जो वेब सीरीज लॉन्च की, जिसके अंदर हिंदू देवी देवताओं के साथ बरजस्ता उसमें बदतमीजी और बदसलूकी दिखाई गई है। ये निहायत ही गलत है, ये मेरे समझ से तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि मजहब हमारा भी इस्लाम कहता है कि किसी भी मजहब के खिलाफ आप कोई वर्ड ना बोलें। मुझे बताइए कि मुझसे कहा जाए कि मुझे आ, किसी गैर मुस्लिम भाई की आस्था के साथ खिलवाड़ करना है, मैं तो नहीं कर पाऊंगा। यकीनन मेरे पीछे कोई बहुत बड़ा बैकग्राउंड होगा तभी मैं करूंगा, बहुत बड़ा किसी का साजिश होगी, जाल साजिश होगी, बड़ी टीम लगी होगी तभी मैं करूंगा। भाई इतनी बड़े इतने बड़े 130 करोड़ जनता के सामने इतनी बड़ी मूवी, आप इस तरीके की चीजें, आस्था के खिलाफ वाली चीजें डाल रहे हैं आप, इसका मतलब साफ हुआ कि आपके पीछे कोई और भी है, साजिश के तहत ये काम किया जा रहा है ताकि सोशल मीडिया पे जो युवा आज की डेट में बेरोजगार पड़ा हुआ है, जो जो युवा अपने और भी चीजों में इन्वॉल्व है, वो युवा को इन चीजों में उलझाने की कोशिश की जा रही है कि एक तरफ एक समुदाय का बंदा ये कह रहा है सोशल मीडिया पे, इस मूवी तांडव मूवी सीरीज के आने के बाद, तांडव के बाद ये तांडव मचने लगा है युवाओं के अंदर कि सोशल मीडिया पे एक युवा एक तरफ ये समुदाय का कह रहा है कि मैं तो इस मूवी का बाइकाट करूंगा, और एक तरफ दूसरा युवा ये कह रहा है दूसरे समुदाय का कि मैं तो देखूंगा। तो ये कंपटीशन कैसे होने लगा? यकीनन ये आग डालने की कोशिश की गई है। अब
आकिब साहब ये जानना चाहते हैं कि इन दिनों फेसबुक, व्हाट्सएप और दीगर सोशल मीडिया पे एक वेब सीरीज़ आई है तांडव, और तांडव को लेके पूरे देश में तांडव मच गया है। और इसमें क्या ख़ास चीज़ है जिसको लेके तांडव मचा है, और इस तरीके की मूवीज़ आने से कितना फ़ायदा और कितना नुकसान है, ज़रा इस पे आपका क्या नज़रिया है?
हम अपने नज़रिए से बताना चाहेंगे आपको। सबसे पहले तो हमको ये जानना होगा कि जो दो हीरो उसमें लिए गए हैं इस, इस सीरीज के अंदर, वेब सीरीज के अंदर, इसमें दो हीरो जो लिए गए हैं, एक सैफ अली साहब हैं और एक जो है जिशान अयूबी साहब हैं। जिशान अयूबी साहब का चेहरा हम लोगों के सामने तब आया था जब एनआरसी और सीए का प्रोटेस्ट चल रहा था और वो दिल्ली में प्रोटेस्ट के दौरान अपना समर्थन देने आए थे। उस वक्त युवाओं के सामने एक बेहतरीन चेहरा लगने लगा था, ये चेहरा। और सबसे ज़्यादा ऐसा माना जाए तो सबसे ज़्यादा मुस्लिम चेहरा ये कहा जाता था कि बहुत बेहतरीन चेहरा ये है। तो मुस्लिम युवा इनसे जुड़ने लगे थे, बहुत सारे लोग इनसे मुतासिर हो गए थे। अब इसके बाद दूसरा चेहरा जो सैफ अली साहब का है, ये पुराने एलुमिनाटी तंजीम से जुड़े हुए ये हैं, उनके मेंबर हैं एलुमिनाटी के। ये खुफिया एजेंसी होती है जो अपने इशारे पे ऐसे चलाती है लोगों को।
ये खुफिया एजेंसी किसी खास कौम की है?
जी, किसी खास कौम के खिलाफ इनका मंसूबा होता है कि वो काम करते हैं, तो वो जैसे मौका देखते हैं वैसे उसमें जहर घोलने का काम करते हैं।
इस एजेंसी का ताल्लुक किससे आप समझते हैं?
जी, यहूदियों से समझते हैं, इसराइल से इससे पूरा कांटेक्ट है, इसराइल का इसका पूरा कांटेक्ट है।
मतलब हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम के बीच दरमियान जो दरार पैदा करना चाहती है तो इसराइल की एक यानी यहूदी कंपनी।
बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल, वो चाहेगी ही नहीं कि हम कैसे भी खुशहाल इस मुल्क में रहें, अपने मुल्क में कैसे रह रहे हैं, खुशहाल कभी नहीं चाहेंगे वो। वो देखिए उनके सिम्टम्स होते हैं, अगर आपको पहचानना हो तो उनके सिम्टम्स होते हैं, थर्ड आई करके उनके सिम्टम्स होते हैं, ट्रायंगल होते हैं, उनके बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं। और जब भी ऐसे धार्मिक चीज़ों को आहत करना होता है तो वो अपनी तरफ से पैसे को ऑफर भी कर देते हैं। इस तरह के लोग भी ऐसे आते हैं उनके कि वो ऑफर कर देते हैं। इवन ये समझिए कि ये चाहते ही नहीं है कि देश के अंदर कभी अच्छे से कोई चीज़ चल सके, ये हमेशा बिगाड़ने का काम करते हैं। जितने भी, मुझे लगता है जितने भी इस बॉलीवुड के अंदर जितने भी एक्टर हैं जो बड़े हैं, वो सारे इनसे जुड़े हुए हैं, क्योंकि ऐसी चीजें आप कभी सोच भी नहीं सकते कि किसी भी धर्म, धर्म से जुड़ी, जुड़ी हुई चीजों को टीवी पे इस तरीके से दिखाया जाएगा, मोबाइल पे वेब सीरीज में इस तरीके से दिखाया जाएगा कि धार्मिक चीजों में हम कहते हैं कि धार्मिक चीजों के लिए हम कहते हैं कि मतलब, अ, उसको बहुत ही सजो के रखना है, बहुत हिफाजत से बोलना है, अल्फाजों को कम इस्तेमाल करना है, बेहतर इस्तेमाल करना है। धार्मिक चीजों से आस्था जुड़ी होती है, लोगों के विश्वास जुड़े होते हैं, और मजहब एक ऐसी चीज है ना जो बहुत सेंसिटिव चीज होती है। उस चीजों को आप गलत वे में दिखाएंगे टीवी पर अगर के मूवी में आके, तो मुझे लगता है कि यकीनन आप नहीं बोल रहे, इसके पीछे कोई और है जो साजिश करके आपसे बुलवा रहा है। और ऐसे मौके पर जबकि अयूबी साहब का नाम बड़ा अच्छा चला था एनआरसी के बाद में, सारे लोगों ने विश्वास करना शुरू कर दिया। सैफ अली साहब के ऊपर तो लोग पहले से विश्वास करते, भाई एक्टर हैं ये दोनों लोग। तो अब ऐसे टाइम में जब एनआरसी एनआरसी सब खत्म हुआ था, देश में एक अच्छा माहौल बन गया था, सारे हिंदू भाई हमारे मुस्लिम भाई सब एक साथ सौहार्द का माहौल था, किसी को याद भी नहीं इस टाइम की कौन क्या कर रहा था इससे पहले, कैसे कैसे रहा, कैसे नहीं रहा, क्या मसले आए, क्या गए, क्या बीते, कैसे बीते। लॉकडाउन से निकलने के बाद इंसान एक दूसरे में हम्बल हो चुका था, बहुत जुड़ चुका था, बहुत अच्छे से मिलजुल गया था। सोशल मीडिया पे कमेंट आना बंद हो गए थे एक दूसरे के खिलाफ, बहुत अच्छा माहौल था। ऐसे में किसान आंदोलन चल रहा था, ऐसे में इनको दिखा कि अरे ये कैसे शांति प्रिय चल रहा है मामला, इसको थोड़ा सा और विस्फोटक बनाते हैं। और ऐसा करने के बाद इन्होंने एक मूवी लॉन्च की, जो वेब सीरीज लॉन्च की, जिसके अंदर हिंदू देवी देवताओं के साथ बरजस्ता उसमें बदतमीजी और बदसलूकी दिखाई गई है। ये निहायत ही गलत है, ये मेरे समझ से तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि मजहब हमारा भी इस्लाम कहता है कि किसी भी मजहब के खिलाफ आप कोई वर्ड ना बोलें, हमेशा दूसरे मजहब को सलाम करें, उनको जितना हो सकता है एक्सेप्टेबल, यानी उनको बिल्कुल एहतराम करें कि उनके साथ कोई ऐसी बदसलूकी ना हो।
मतलब आप ये कहना चाहते हैं कि आप ये कहना चाहते हैं कि यहूदी जो इस मुल्क से गए हैं, लेकिन इस मुल्क में जो नफरत फैलाने की जो उन्होंने थीम छोड़ी थी, अभी वो बरकरार है।
क्योंकि हम भी तो रिटर्न में मांगते हैं ना, हम भी चाहते हैं कि मेरे मजहब, जी हाँ, जी बिल्कुल बरकरार है, ये साफ दिख रहा है। आप मुझे बताइए कि मुझसे कहा जाए कि मुझे आ, किसी गैर मुस्लिम भाई की आस्था के साथ खिलवाड़ करना है, मैं तो नहीं कर पाऊंगा। यकीनन मेरे पीछे कोई बहुत बड़ा बैकग्राउंड होगा तभी मैं करूंगा, बहुत बड़ा किसी का साजिश होगी, जाल साजिश होगी, बड़ी टीम लगी होगी तभी मैं करूंगा। भाई इतनी बड़ी इतने बड़े 130 करोड़ जनता के सामने इतनी बड़ी मूवी, आप इस तरीके की चीजें आस्था के खिलाफ वाली चीजें डाल रहे हैं आप, इसका मतलब साफ हुआ कि आपके पीछे कोई और भी है, साजिश के तहत ये काम किया जा रहा है ताकि सोशल मीडिया पे जो युवा आज की डेट में बेरोजगार पड़ा हुआ है, जो जो युवा अपने और भी चीजों में इन्वॉल्व है, वो युवा को इन चीजों में उलझाने की कोशिश की जा रही है कि एक तरफ एक समुदाय का बंदा ये कह रहा है सोशल मीडिया पे, इस मूवी तांडव मूवी सीरीज के आने के बाद, तांडव के बाद ये तांडव मचने लगा है युवाओं के अंदर कि सोशल मीडिया पे एक युवा एक तरफ ये समुदाय का कह रहा है कि मैं तो इस मूवी का बाइकाट करूंगा, और एक तरफ दूसरा युवा ये कह रहा है दूसरे समुदाय का कि मैं तो देखूंगा। तो ये कंपटीशन कैसे होने लगा? यकीनन ये आग डालने की कोशिश की गई है हमारे इतने अच्छे मुल्क में, इतने बेहतरीन और इतने अच्छे प्यारे मुल्क के अंदर, जहां पे इतने सारे लोग इस लॉकडाउन में एक दूसरे का साथ दिए, जहां पे हिंदू मुस्लिम का कोई फर्क नहीं जाना, उस जगह पर इस तरह की चीजें डाल करके लोगों में नाइत्तफाकियां डालनी जा, डाली जा रही हैं। ये छोटे छोटे लड़के आज जो सोशल मीडिया पे नौजवान आज एक्टिव हैं, इन बच्चों को क्या इनका वो मिलेगा, रिस्पॉन्स क्या मिलेगा इससे, क्या सीखेंगे ये वेब सीरीज से? ऐसा आज उन्होंने हिंदू समुदाय के ऊपर बनाया है, कल वो मुस्लिम समुदाय में बनाएंगे, परसों किसी और समुदाय में बनाएंगे, तो क्या हम कंपटीशन करेंगे?
बार बार आता है, बार बार आपने देखा है कि अहनत रसूल भी किया जा रहा है, तो वो ताकत वही रही है।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल,
दूसरी ये कि हिंदुस्तान गंगा जमनी तहजीब का देश है, हिंदुस्तान मुश्तरका कल्चर का देश है, जहाँ पे दोनों लोग एक साथ रहते हैं और इस मुल्क को तोड़ने के लिए बैरूनी ताकतें जो लगी हुई हैं, आप पूरी तरीके से इस समझ रहे हैं कि ये बैरूनी ताकत इस तरीके की चीज़ को स्पॉन्सर करती है।
जी। बिल्कुल। जी। बिल्कुल, जब तक कोई इसकी गहराई तक नहीं जाएगा इसको समझने, तब तक वो इस बात को हमारी भी समझ नहीं पाएगा, क्योंकि उनको लगेगा कि आकिब भाई कुछ और कहना चाह रहे हैं शायद, लेकिन उनको ये जानना पड़ेगा इल्यूमिनाटी का क्या काम है। इल्यूमिनाटी का काम यह है कि हम दो भाई आपस में कैसे सही साथ में रह रहे हैं, उसमें जहर घोलो, ये दोनों अलग होने चाहिए। अलग होने में उनका फायदा है, बहुत सी चीजों में उनका फायदा है। वो कभी नहीं चाहेंगे हमारे मुल्क में कभी अमन पसंद रहे। पाकिस्तानी कभी चाहेंगे कि हिंदुस्तान में हिंदू मुस्लिम एक साथ सही रहे? आप मुझे बताइए, कभी नहीं चाहेंगे। वो तो चाहेंगे ही नहीं कि वो तो चाहेंगे हमेशा आग लगी रहे। पाकिस्तान हमेशा हमारे मुल्क के ऊपर हमला करता रहा, हमेशा परेशान करता रहा। तो ऐसे में मेरे समझ से मैं अपने हिंदुस्तान मुल्क के साथ हूं, तो मैं हर धर्म की इज्जत करूंगा। मैं और आगे भी उनसे अपेक्षा रखता हूं, क्योंकि मेरे हिंदू भाई बहुत सारे ऐसे दोस्त हैं जो मेरे अगर आस्था के मतलब मेरे भी मजहब पे कोई आंच लाता है ना तो वो लड़ जाते हैं कि नहीं भाई आप इस तरह की बातें नहीं करेंगे। तो कुछ ऐसे लोग हैं जो हिंदुस्तान में समाज को जोड़ के चल रहे हैं। तो ऐसे में मुझे नहीं लगता कि धार्मिक चीजों को ऐसे दिखाना चाहिए लोगों को, बिल्कुल इस पर रोक लगनी चाहिए, सरकार को कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए। हालांकि मूवी को जब मैंने पूरे गौर से देखा तो इन्होंने फर्स्ट सीरीज से लेकर टेन सीरीज तक में जो भी चीजें दिखाई हैं, नो डाउट राजनीति भरी पड़ी हुई है। और राजनीति भी जो दिखाई गई है, मुझे तो हैरत हो रही है कि कैसे ये नेता, जितने भी नेता हैं ऑल ओवर इंडिया में जितने भी नेता हैं, उनको तो इस पर खुद बैन लगवाने की बात करनी चाहिए। जिस तरीके की गंदी राजनीति उसमें दिखाने की कोशिश की गई है, ये बेहद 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 सुनने और समझने लायक है ही नहीं, इतनी गंदी है।
मतलब आप पूरी तरीके से इसकी मजम्मत करते हैं।
बिल्कुल करते हैं, बिल्कुल करते हैं। उनको तीस जो जो 45 सेकंड का जो पहला सीरीज में जो वीडियो दिखाया है उन्होंने धार्मिक चीजों पर, जो भगवान जो जो भी आस्था के प्रति जो भी अपनी दिलचस्पी रखे हुए हैं जिस धर्म के लोग, उनको ठेस पहुंचेगी, हंड्रेड परसेंट पहुंचेगी। उस सीन को देखने के बाद हंड्रेड परसेंट पहुंचेगी। कल को वो हमारे बारे में, हमारे मजहब के बारे में भी डाल सकते हैं, कल को हमें तकलीफ पहुंचेगी। तो वैसे ही हम भी अपेक्षा रखेंगे कि हिंदू भाई हमारा साथ देगा, लेकिन आज जो काम उन्होंने किया है निहायत ही गलत किया है। ऐसे में तो सैफ अली साहब को और अयूबी साहब को बाइकाट करना चाहिए था कि ये सीन हम नहीं बनाएंगे, ऐसे सीन हम क्यों बनाए भाई। ऐसे सीन्स आते रहेंगे, आमिर खान हो गए, शाहरुख खान हो गए, ऐसे सीन्स लाते रहेंगे। आपके अक्षय कुमार हो गए, अक्षय कुमार देखिए एक पिक्चर बनाए थे, बिल्कुल वो ओ माय गॉड करके पिक्चर बनाए थे उन्होंने, निहायत ही गलत पिक्चर थी वो, उसमें भगवान के साथ क्या क्या नहीं बोला गया, उसमें बेहुरमतियां की गई उसके साथ। अभी देखिए आप मीका सिंह का एक गाना है, जुम्मे की रात करके ऐसा करके गाना है, ये सब क्या है? समाज में क्या देना चाहते हैं, क्या परोसना चाहते हैं? आप जो देख रहे हैं ना, आपके बेटे भी ये देख रहे होंगे कि कल को वो अपने मजहब के बारे में इस वीडियो से, इस गाने से, इस, इस चीज से क्या शिक्षा लेंगे।
क्या समझते हैं कि सस्ती शोहरत के लिए एक आसान रास्ता है,
बिल्कुल सस्ती शोहरत आज की डेट में वेब सीरीज हो चुकी है और ये एक ऐसी चीज है, ये टेस्ट डाला जा रहा है बॉलीवुड की तरफ से, ये एक टेस्ट डाला जा रहा है नौशाद भाई कि ये टेस्ट पहले समाज के अंदर युवाओं में जुड़े, उसके बाद इसको अब डायरेक्ट तो पीवी टीवी पे आप टेलीकास्ट कर नहीं सकते, ब्रॉडकास्ट चूंकि गवर्नमेंट के हाथ में है इसलिए कर नहीं सकते, तो पहले ही आपको टेस्ट देके पहले लती बनाना चाहते हैं। जब आप इसके लती हो जाओगे, जब आप लत के आदि, हाँ जब आदत हो जाएगी आपको, एडिक्टेड हो जाएंगे, तो आप फिर डिमांड करेंगे गवर्नमेंट से कि मुझे टीवी पे दिखाया जाए।
शिकार हो जाओगे,
क्या आप ऐसी पिक्चरों को आज की डेट में कोई भी मूवी क्या घर पे बैठ के अपने परिवार में देख सकता है कोई? आप मुझे बताइए। एक बागबान, आ, आ, मुझे लगता है कि नई जनरेशन में अगर देखा जाए तो बागबान मुझे मुझे, मुझे लगा कि वही एक पिक्चर अमिताभ बच्चन की है जो कायदे की आई थी, एक मैसेज है समाज को, एक मैसेज है।
वो मैसेंजर है।
ऐसी चीजें दिखाइए कि जो बच्चे एजुकेशन को दिखाओ ना आप, उसमें आप राजनीति दिखा रहे हो, गंदी राजनीति दिखा रहे हो, अरे हम देख के क्या करेंगे, हम तो जान ही रहे हमारे बीच में इतनी गंदी राजनीति चल रही है।
लाल बहादुर शास्त्री की सियासत दिखाते इस मुल्क के लिए मिसाल है।
बिल्कुल चंद्रशेखर जी की दिखाते, है, और भी बहुत सारे वीर अब्दुल हमीद साहब की दिखाते हैं, ब्रिगेडियर उस्मान साहब की दिखाते हैं। आप दिखाओ ना, जंगों की दिखाओ ना, हमारे मुल्क के हमारे नौजवानों को शहीदों की चीजें दिखाओ। हमारे मुल्क में जो हिस्ट्री हुई है, जो बेहतर हिस्ट्री हुई जिससे फतह किया गया है मुल्क को, अच्छे से अच्छे जंगें लड़ी गई हैं, वो दिखाओ ना आप। आप दिखाने में बहुत सी चीजें आप दिखा सकते हैं। भाई कलाम साहब पे मूवी बनाइए ना आप, क्यों नहीं बनाते? बच्चों को इंस्पायर करना है, आपके पास इतनी बजट है, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो इंजीनियर की तैयारी कर रहे हैं, उन पर पिक्चर बनाई ना आप। जैसे अभी एक आई एस थर्टी करके एक पिक्चर आई थी, नो डाउट बहुत अच्छी पिक्चर थी, जो देखिए जिस चीज को सराहना करने लायक होगी किया जाएगा, लेकिन ऐसी पिक्चर जो समाज को गलत दिशा दे रही हो, और वो ये नहीं कि वो सैफ अली है तो मेरा भाई है, अक्षय कुमार है तो उनका भाई है, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल नहीं।
मुल्क के जो नौजवान हैं, हिंदू मुस्लिम दोनों तबके से आप क्या पैगाम देना चाहते हैं?
नहीं, दोनों तबके से हम यही देना चाहते हैं कि कभी भी आस्था के प्रति, अगर आपके भी आस्था के प्रति ठेस पहुंच रही होगी तो मुझे भी ठेस पहुंच रही होगी, और मुझे उम्मीद है कि जब मुझे पहुंचेगी तो आपको भी वो ठेस पहुंचेगी। तो यही एक दूसरे का लगाव है, यही सौहार्द, यही हिंदुस्तान है। अगर यही नहीं रहा तो हम नहीं रहे, हम नहीं रहे तो कुछ नहीं रहा। इसलिए देश को जोड़ने की कोशिश किया जाए। बॉलीवुड से मेरा निवेदन है, अगर मेरी वीडियो शायद बॉलीवुड तक चली जाए, अगर एक भी बंदा उसका कोई क्रू मेंबर भी देख रहा हो तो जरूर अपने सीनियर को दिखाइएगा कि देखिए सस्ती शोहरत मत कमाइए, टिकने वाली शोहरत शोहरत कमाइए और मजबूत कमाइए। ये सब चीजें ना आने वाली वक्त में आप ही के बच्चों को, आप ही के लोगों को, चूंकि सबको हिंदुस्तान में रहना है, ऐसी चीजों से युवाओं को देख रहा हूं मैं सोशल मीडिया पे फाइट कर रहे, लड़ रहे, पिक्चर किसी और ने बनाई, कमाई किसी और की हो रही है, दिखा वो गलत रहा है, हम उसको देख करके आपस अपने भाई से लड़ रहे हैं, अपने मोहल्ले वाले लड़के से लड़ रहे हैं।
ऐसी मूवीज में मसाला तो इसीलिए डाला जाता है कि वो बर्निंग होगी तो उनकी इनकम बढ़ेगी।
मैंने आपसे बताया कि एक सीरीज से लेके नौशाद भाई दस सीरीज तक है, सिर्फ 45 सेकंड उस पिक्चर में बस यही डाला गया उस सीन में कि खास करके वो मसाला रहे, थोड़ा सा मिर्चा डालो ताकि लोगों को तीता लगे, और हाय हाय करेंगे तो पानी खोजेंगे, यानी हाय हाय मतलब चिल्लाएंगे तो लोग खोजेंगे कि कहाँ है सीरीज, लाओ मैं भी देख लूं। टीआरपी, टीआरपी एक ऐसी चीज है जो अभी अर्नब साहब के साथ हो गई, तो टीआरपी वही है कि टीआरपी इंसान को नहीं मार रही है आज की डेट में। हर इंसान को, अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, टीआरपी एक ऐसी चीज है जिसको आपको समझने की जरूरत है। ऐसी टीआरपी जो मसाला डाल करके हमारे समाज को गंदा कर रही है, उसको रोकना पड़ेगा, और उसको रोकने के लिए आपको बाइकाट करना पड़ेगा, और चाहे वो किसी धर्म का हो। और मैं आग चैनल से मैं एक सभी लोगों से निवेदन करना चाहता हूं कि जो भी पत्रकार या जो भी मीडिया चैनल हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक का हो, चाहे वो रिटर्न का हो, चाहे कोई हो, ऐसा कोई भी पत्रकार पेपर मीडिया हो तो भी अगर गलत लिख रहे हो, गलत चीजें दिखा रहे हो, बाइकाट कीजिए। अगर आप हम इस चीज को नहीं बताएंगे कि गलत क्या है और सही क्या है, तो आने वाली जनरेशन क्या समझेगी, कब समझेगी, आखिर उनको समझाने कौन आएगा? तो इसलिए मैं सबसे निवेदन करता हूं, वही मैं गुजारिश करता हूं कि जब भी मूवी जैसी चीजें अगर ऐसी आवे, और इससे बहुत बड़ा हल नहीं निकलने वाला है देश का, लेकिन यह है कि इससे दिखाने से देश का माहौल जरूर खराब हो जाएगा, हमारे जो एक दूसरे से अच्छे ताल्लुकात है वो बिगड़ जाएंगे। सौहार्द नहीं बिगड़ना चाहिए, ये हमारी बनाई हुई पूर्वजों की एक तिजोरी है जो कभी टूटनी नहीं चाहिए। शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया।